स्वागत है मित्रों आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस चैनल ElectronicStudy में। नमस्कार, आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे BTC या DElEd सेकंड सेमेस्टर 2018 से। उसके तहत हम बात करेंगे सामाजिक अध्ययन सोशल स्टडीज़ में जो आपका सब्जेक्ट है भूगोल ज्योग्राफी को लेकर के। तो अगर मैं बात करूं कि सोशल स्टडीज़ के तहत जो ज्योग्राफी है, भूगोल है, उसमें पिछले वीडियो में हमने बात की थी वायुमंडल को ही लेकर के, काफ़ी कुछ चीज़ों के बारे में मैं बता चुका था, उसकी डेफिनेशन को लेकर के, उस संगठन को लेकर के उसके, ठीक है, कि कॉम्पोजिशन में क्या कुछ वायुमंडल के देखने को मिलता है। आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे उसकी संरचना के बारे में, ठीक है, यानी स्ट्रक्चर ऑफ Atmosphere, किस तरीके से Atmosphere या वायुमंडल बना है, और साथ में देखेंगे वायुमंडल का महत्व, Importance क्या है, जो कि आपके बीटीसी 2015-2016 दोनों वर्षों में कंटिन्यू पूछा गया है, ठीक है। वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो आप अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं, बात करते हैं इसमें एक एक को लेकर के। एक थोड़ा सा इंट्रोडक्शन फिर से इसमें देख लेते हैं वायुमंडल का। इसमें लिखा हुआ है कि आ, हमारे चारों तरफ फैली गैसों का मिश्रण जो है प्राप्त होता है। सिंपल सा, ठीक है, कि जहाँ भी हम रहते हैं वहाँ के आसपास हमको गैसों के मिश्रण दिखाई आ, मतलब महसूस होते हैं, ठीक है, फील होते हैं। उनमें अगर बात की जाए तो मिश्रण में ये परसेंटेज लिखा हुआ है एक एक का, ठीक है, ये पिछले वीडियो में भी मैं बता चुका था। अभी मैंने इसकी अलग से टेबल बनाई हुई है, मैंने कहा था कि नेक्स्ट वीडियो में, यानी जो मैं इस समय बता रहा हूँ इस वीडियो में मैं बताऊंगा, तो अभी मैं सारी चीज़ें उसमें जो है जो डिटेल आपकी है एक एक गैसेस के जो परसेंटेज की बाई वॉल्यूम, ठीक है, उनके द्रव्यमान के हिसाब से, मात्रा के हिसाब से, तो बात करेंगे उसको लेकर के भी। इसमें लिखा हुआ है नाइट्रोजन जैसे 78% इसकी एग्जैक्ट परसेंटेज कितनी है वो भी बता देंगे हम। तो चलिए अभी इसको स्किप करते हैं, यहाँ पे आगे उसमें टेबल है, इसमें नेक्स्ट जो है पढ़ लेते हैं इसमें कि वही गैसों के साथ कुछ मात्रा में धूल के कण, जलवाष्प, धुआं और ये सारी चीज़ें इसमें विद्यमान होती हैं, देखने को मिलती हैं। इसके बारे में भी हम पिछले वीडियो में बात कर चुके थे। कुछ इस तरीके से जो है एक डायग्राम भी आप बना सकते हैं वायुमंडल के संगठन को लेकर की, ठीक है, कि 78% एक रफ जो है उसमें कि 78% नाइट्रोजन है, अन्य गैसें जो है 1% पे देखने को मिलती हैं, ऑक्सीजन 21% है। तो चलिए सबसे पहले इसके संगठन को ही देख लेते हैं, जो टेबल है उसको, फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं इसकी संरचना पे। यहाँ पे देखिए कॉम्पोजिशन बना हुआ है, कॉम्पोजिशन ऑफ Atmosphere यानी वायुमंडल का जो संगठन है, इसमें गैसें लिखी हुई हैं प्रतिशत मात्रा बाई वॉल्यूम, ठीक है, द्रव्यमान के हिसाब से। तो अब देखिए यहाँ पे एग्जैक्ट परसेंटेज लिखी हुई है। नाइट्रोजन जो है वो हम मान के चलते हैं 78% है, एग्जैक्ट परसेंटेज जो इसका है वो है 78.084%। ध्यान रहे इसके आगे परसेंट लगा हुआ है, ऊपर ही मैंने लिख दिया प्रतिशत मात्रा, ठीक है, तो परसेंटेज सबके आगे लगा हुआ है यहाँ पे। ऑक्सीजन जो है वो है 20.946% और हम अप्रॉक्स लेते हैं 21 परसेंट, ठीक है। अगर मैं ऑर्गन की बात करूं, ध्यान रहे इसमें मैंने संकेत भी लिख दिए हैं, तो आपके केमिस्ट्री के लिए भी, यानी कि जब आप विज्ञान पढ़ रहे होंगे तो उसमें जो तत्व हैं उनके संकेत, तो यहाँ पर ध्यान रहे संकेत और किस तरीके से उनका फॉर्मूला होता है वो भी आप ध्यान रखें यहाँ से, ठीक है, वो भी आपका काम होता चलेगा। तो ऑर्गन की बात है, यहाँ पे ए आर से उसको रिप्रेजेंट करते हैं। परसेंटेज है 0.934 परसेंट। अगर कार्बन डाइऑक्साइड की बात की जाए CO2 की तो 0.036 परसेंट। नियॉन की बात की जाए तो इसका जो संकेत है वो है Ne। मैंने बोला था जब साइंस पढ़ा रहा था, संकेतों में सबसे जो पहला लेटर होगा कैपिटल में होता है, दूसरा स्मॉल में होता है, ठीक है। तो Ne लिखा हुआ है। परसेंटेज इसका जो है वो है 0.00182 परसेंट। हीलियम की बात की जाए He वो है 0.000524 परसेंट। वहीं क्रिप्टॉन की अगर बात की जाए Kr, इसका रिप्रेजेंटेशन कहते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं इसे। इसमें जो परसेंटेज है वो है 0.000114 परसेंट। उसके बाद हाइड्रोजन जो है वो H2 से रिप्रेजेंट करते हैं, इसका जो परसेंटेज है 0 पॉइंट, उसके बाद 4 टाइम्स 0 और फिर 5। ध्यान रहे अगर आप कंपटीशन की भी तैयारी कर रहे हैं किसी भी उसमें जो है, तो आपका कार्बन डाइऑक्साइड और जो हाइड्रोजन है, देखो दो गैसें तो आपकी मेन पूछी पूछी जाती हैं, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, सबको पता होता है 78 परसेंट ट्वेंटी वन परसेंट, ठीक है। लेकिन जो आपके कंपटीशन कॉम्पिटिटिव उसकी बात की जाए तो हाइड्रोजन का परसेंटेज और जो कार्बन डाइऑक्साइड का परसेंटेज है ये भी आपका पूछा गया है। दोनों गैसें काफी इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। जिस तरीके से ऑक्सीजन लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, तो इसीलिए जो है इसका परसेंटेज भी आपको जानना जरूरी है, ये इंपॉर्टेंट है। इसको आप तरीके से याद कर लें या रट लें, जो भी आप कर सकें। तो चलिए बात कर लेते हैं इसमें। ये तो बात हो गई जो है संगठन को लेकर के और वायुमंडल की संरचना, ये भी हम देखते हैं। उससे पहले हम देख लेते हैं वायुमंडल के महत्व को लेकर के, कि इसके महत्व में क्या कुछ हमको देखने को मिलता है, जो कि आपका बीटीसी 2015 और 2016 दोनों में पूछा गया था, ठीक है। इसमें लिखा हुआ है कि यह सूर्य से आने वाली जो घातक एवं हानिकारक परावैगनी किरणें होती हैं, यानी अल्ट्रावायलेट रेज जो होती हैं, को पृथ्वी पर आने से रोकती हैं। वो किरणें यहाँ पर आती हैं तो हम देखते हैं इसका काफ़ी घातक प्रभाव पड़ता है इंसानों पे भी, जानवरों पे भी, ठीक है। स्किन कैंसर वगैरह जैसी प्रॉब्लम्स जो है हो जाती हैं इन अल्ट्रावायलेट रेज से। तो ये किरणें जो है इनको आने से रोकती हैं। किस तरीके से ओजोन परत जो है इसमें का सहायक होती है, वो सारी तो अंदर की बातें हो गई काफ़ी डीप में जाके। फिलहाल ये है कि घातक एवं हानिकारक परावैगनी किरणों को रोकने का जो काम होता है वो वायुमंडल ही करता है। वायुमंडल में विद्यमान ओजोन गैस करती है। आगे इसमें है सेकंड पॉइंट लिखा हुआ है कि वायुमंडल की उड़ानें भी, सॉरी वायुयान की उड़ानें भी वायुमंडल के कारण ही संभव होती हैं। अगर गैसेस ना होती तो उनके आ, उनकी उड़ान भी संभव ना होती। थर्ड पॉइंट इसमें लिखा हुआ है वायुमंडल द्वारा पृथ्वी पर जो ध्वनि तरंगें होती हैं वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाती हैं, यानी साउंड वेव्स का जो ट्रांसफॉर्मेशन होता है वो भी वायुमंडल के द्वारा ही होता है। अगर गैसेस ना होती, जैसे ध्वनि तरंगों का मतलब एक सिंपल सी लैंग्वेज में समझते हैं, कहने का मतलब ये है जो मैं बोल रहा हूँ, आप अगर मेरे सामने हैं, अगर वायुमंडल ना होता तो आप सुन भी ना पाते जो मैं बोल रहा हूँ।
ठीक है, क्योंकि जो ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, जो हो रहा है, जो स्थानांतरण हो रहा है मेरी आवाज़ का, मेरी ध्वनि का, वो वायुमंडल की में मौजूद गैसों के माध्यम से ही हो रहा है। ठीक है, तो आप बोल भी नहीं, आप सुन भी नहीं सकते थे अगर मेरे बगल में ही होते तब भी। ऐसे ही मंगल ग्रह पे है वायुमंडल, वहाँ पे नहीं है, आप बगल में खड़े होंगे दूसरे को सुनाई नहीं पड़ेगा। ठीक है, वो बात अलग है, अलग है कि टेक्नोलॉजी का यूज़ करके वो लोग एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं जो भी मंगल ग्रह पर जाते हैं। ठीक है, तो ये बात हो गई Importance यहाँ तीसरे पॉइंट को लेकर के। अब इसमें चौथा पॉइंट लिखा हुआ है कि पृथ्वी पर जीवन के लिए अनुकूल तापमान बनाए रखना, जिससे पृथ्वी की सतह का तापमान ना तो अधिक गर्म हो और ना ही अधिक ठंडा हो। ठीक है, यानी कि एक तरीके से एक एवरेज टेम्परेचर को भी जो मेंटेन किया रहता है ये। ठीक है, आप देखते हो कि काफ़ी कुछ गैस जो गर्मी होती है उसको एब्जॉर्ब कर लेती हैं जो है ये वायुमंडल की जो गैसेज होती हैं। आगे देखते हैं इसमें जीवन हेतु उपयोगी, पता ही होगा ऑक्सीजन मिलती है, ऑक्सीजन प्रेजेंट है 21% के आसपास, तो जीवन के लिए भी उपयोगी है। आगे इसमें है मौसम, पृथ्वी पर जो मौसम परिवर्तन होता है, जैसे वर्षा का होना की बात की जाए, ठीक है, अगर वायु संचार की बात की जाए इसमें या ताप संतुलन की बात की जाए तो वायुमंडल के कारण ही संभव है। तो ये सारे पॉइंट्स जो है आपके वायुमंडल के महत्व में आप लिख सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रकरण है, टॉपिक है ये वायुमंडल का जो है, और वायुमंडल के अंदर वायुमंडल का महत्व। ठीक है, जैसा कि मैं बता चुका हूँ 2015-16 में पूछा जा चुका है, तो इसको आप एक तरीके से रट लें, चीज़ें क्या हैं ये समझने की कोशिश करें। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं। मैं बात कर रहा था जो है संरचना को लेकर के, तो संरचना यहाँ से देख लेते हैं। वायुमंडल की संरचना ये वाला मैं बता चुका था, आपको याद हो पिछले वीडियो में कि किस तरीके से इसमें क्या क्या देखने को मिलती है। तो क्षोभ मंडल है, इसमें समताप मंडल है, मध्य मंडल है, ताप मंडल। ताप मंडल में दो मंडल देखने को मिलते हैं, आयन मंडल, वायुमंडल। जो इंग्लिश वाले हैं, इंग्लिश वाले के अगर आप डीएलएड से संबद्ध हैं तो बिल्कुल आप हिंदी ही लेकर के चलेंगे, फिर भी कंपटीशन के लिए भी जो तैयारी कर रहे हैं वो देख लें, इसमें इंग्लिश में भी बाकायदा लिखा हुआ है। ठीक है, सब मंडल की बात की जाए तो और विषम मंडल की बात की जाए तो चलिए एक एक मंडल को लेकर के जो है हम बात कर लेते हैं एक टेबल के माध्यम से कि क्या कुछ जो है देखने को मिलता है। ये रहा वो जो है टेबल, एक डायग्राम जो है इसमें दिया हुआ है। ये है वायुमंडल की संरचना यानी स्ट्रक्चर ऑफ Atmosphere. आप हमारे चैनल पे जाएंगे तो इसके बारे में मैं डिटेल में एक बार मैं बता चुका हूँ काफ़ी पहले, तो आप वहां से भी देख सकते हैं। मैं यहाँ पर ओवरव्यू फिर से दिए दे रहा हूँ एक एक को करके। ठीक है, तो यह है स्ट्रक्चर ऑफ Atmosphere. आप देखेंगे इधर मैंने बता दिया है कि ये इक्वेटर है, मान लीजिए भूमध्य रेखा है, भूमध्य रेखा यानी कि जो ग्लोब है आपका पूरा पूरा, जो उसको बीच से एक जो इमेजिनरी लाइन है, ठीक है, अवास्तविक रेखा जो खींची जाती है वही होती है आपके भूमध्य, यानी कि भू यानी वो पूरा पूरा जो आपका भूमि है, या अगर आप बात करें पूरा जो आपका ग्लोब है उसको मध्य से जो काटती हुई रेखा है वो भूमध्य रेखा होती है। इक्वेटर विषुवत रेखा भी बोलते हैं इसको। नॉर्थ पोल है इधर आपका उत्तरी ध्रुव है। ठीक है, जब आप ग्लोब की बात करेंगे ऐसे गोले में तो यहाँ पर नॉर्थ पोल होगा, इधर साउथ पोल होगा, अगर बीच में आपकी भूमध्य रेखा जाएगी। ठीक है, सबसे पहले आपको क्षोभ मंडल देखने को मिलेगा जिसको हम troposphere बोलते हैं। ये आपकी अगर पृथ्वी हो गई तो सबसे पहले क्या मिलेगा, क्षोभ मंडल देखने को मिलेगा।
ठीक है। और अगर मैं बात करूं यहाँ टेम्परेचर की, तो यहाँ जो टेम्परेचर है वो माइनस फोर्टी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास है, ठीक है। आप 10 किलोमीटर तक ऊपर जाएंगे, कहाँ से, पृथ्वी की सतह से ऊपर 10 किलोमीटर तक, तो आपको क्षोभ मंडल देखने को मिलेगा। कहाँ, जब आप उत्तरी ध्रुव में पृथ्वी की सतह से 10 किलोमीटर ऊपर तक जाएंगे तो क्षोभ मंडल होगा। वहीं अगर बात की जाए भूमध्य रेखा में, जब आप पृथ्वी की सतह से 18 किलोमीटर तक जाएंगे तो भी आपको क्षोभ मंडल देखने को मिलेगा। तो इसका कुछ इस तरीके से है रिप्रेजेंटेशन। ध्यान रहे यहाँ पर minus forty five degree centigrade temperature होगा, यहाँ पर माइनस एट्टी डिग्री टेम्परेचर होगा, ठीक है। ये होती है क्षोभ सीमा, 1.5 किलोमीटर मोटी परत होती है, यानी कि इसको हम troposphere या ट्रोपोपॉज लाइन या आप जो भी बोल सकते हैं इसको, तो क्षोभ क्षोभ सीमा हो गई। उसके बाद आपका आता है समताप मंडल, यानी stratosphere इंग्लिश में बोलते हैं इसको। समताप मंडल में क्या है देखिए, यहाँ पे जो टेम्परेचर है वो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है। ध्यान रहे टेम्परेचर आपका घट रहा है क्योंकि यहाँ पर माइनस था और यहाँ पे क्या हो गया, प्लस में आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे लिखा हुआ है, आप यहाँ पे पढ़िए, ऊंचाई के साथ तापमान घटता है, यहाँ भी ऊंचाई के साथ तापमान जो है बढ़ेगा। अब इस वाले में जब ऊपर जाएंगे तो बढ़ेगा, लेकिन यहाँ क्या है, तापमान घट रहा है, ये यहाँ से घटता घटता जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए समताप मंडल में क्या है, कई बार पूछा गया है जो वायुयान है, जो उल्काएं होती हैं वो किस मंडल में देखने को मिलती हैं, तो यहाँ पर संकेत से बता दिया गया है उल्काएं हैं या आपका वायुयान है, ये सारे कहाँ पे होते हैं, stratosphere यानी समताप मंडल में देखने को मिलते हैं। आगे इसमें बात करते हैं जो है मध्य मंडल यानी मेसोस्फीयर को लेकर के, तो यहाँ पर 50 किलोमीटर तक था, ये 50 से 80 किलोमीटर तक हमको मध्य मंडल देखने को मिलेगा। मैं अभी ऊपर की तरफ चल रहा हूँ, ठीक है। टेम्परेचर जो है माइनस सौ डिग्री सेंटीग्रेड है यहाँ पे, यहाँ भी माइनस सौ डिग्री सेंटीग्रेड होगा। उल्काएं यहाँ भी देखने को आपको मिलेंगी मध्य मंडल में, ठीक है। आगे बात करते हैं, जब हम 80 किलोमीटर के ऊपर जाएंगे, ध्यान रहे जब हम 80 किलोमीटर के ऊपर जाएंगे तो हमको मिलेगा आयनोस्फीयर, यानी जिसको आयन मंडल बोलते हैं। और कई बार आपके पेपर में एग्जाम में पूछा गया है कंपटीशन के उसमें जो है कॉम्पिटिटिव पेपर्स में कि रेडियो तरंगे जो होती हैं वो कहाँ से परावर्तित होती हैं, किस लेयर से या किस स्तर से, तो आपका आयन मंडल होता है, ठीक है। और ये जो इसकी दूरी है वो 80 किलोमीटर से जब आप 400 किलोमीटर ऊपर की तरफ जाएंगे तो वो पूरा पूरा आपका क्या देखने को मिलेगा, आयन मंडल, ठीक है। वो चाहे आपका नॉर्थ पोल हो यानी उत्तरी ध्रुव से बात करें या आप जो है बात करें भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा या इक्वेटर से, ठीक है। आगे देखते हैं इसमें, ये तो आयन मंडल की बात हो गई। वायु मंडल आया आपका 400 किलोमीटर से ऊपर का, यहाँ पर जो टेम्परेचर होता है वो 1000 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक देखने को मिलेगा। तो वायुमंडल आपका जो है, जो बाहर की परत होती है एग्जॉस्फेयर, वो वायुमंडल हो जाएगी 400 किलोमीटर के ऊपर की जो परत है, ठीक है। और ध्यान रहे यहाँ पर ये लिखा हुआ है कुछ अलग से उसमें, जैसे अगर आपसे कोई पूछे सममंडल क्या है, तो आपका जो क्षोभ मंडल है, जो समताप मंडल है और जो मध्य मंडल है, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, ये आपके सममंडल के अंतर्गत आएंगे यानी होमोस्फीयर में आएंगे, ठीक है। यानी 0 से 80 किलोमीटर, यहाँ 0 से मैं चला था और कहाँ पहुंचा, 80 किलोमीटर यानी मध्य मंडल तक, तो ये आपका क्या होगा, पूरा सममंडल होगा। वहीं अगर विषम मंडल की बात की जाए तो जब आप आयन मंडल या वायुमंडल के बारे में बात करेंगे तो 80 किलोमीटर से जो ऊपर का जो भाग होगा वो आपका विषम मंडल यानी कि जो आपका हेट्रोस्फेयर, ठीक है, यानी विषम मंडल कहलाएगा। तो मित्रों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। मैं इसके डिटेल को लेकर के, और अगर मैं बात करूं भूतल पर जो वायुदाब पेटियां होती हैं, आपके सिलेबस में DElEd सेकंड सेमेस्टर में दिया हुआ है प्रेशर बेल्ट्स के बारे में, और कुछ इनके जो वायुमंडल है, आयन मंडल है, इनके भी बारे में थोड़ा थोड़ा मैं बता दूंगा, ज़्यादा डी, डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है। और साथ में जो वायुदाब पेटियां हैं उसको लेकर लेकर के मैं जल्द ही अगले वीडियो में हाजिर होऊंगा। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।